आज मैं इटलियन बहुती फेमस दिश पास्ता बनाने वाली हूँ जिसे हम सब बड़े छोटे सब बहुती ज्यादा पसंद करते हैं इसे मैं अपने स्टाइल में बनाने वाली हूँ और अगर मेरे रेसिपी अब लोगों को पसंद आये तो पीस लाइक और शेयर करना और मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करना सब्सक्राइब करने के लिए ज्यादा कुछ नहीं करना होता है जस्ट आपका जो जीमेल अकाउंट है उसमें लॉग इन करके यूट्यूब में जो लोगों आते हैं रेड कलर का सब्सक्राइब का जो लोगों आते हैं उसमें ज चीकेन पास्ता बनाने के लिए मैंन लिया है 500 ग्राम पास्ता जिसे हम पहले से बॉइल करके रख दिया और हमें चाहिए सम बेज़ोटाबल्स यहां पर मैंने ब्रेड और ग्रीन बेल पेपर कैरट्स लिया है और हमें जो चाहिए फाइनली चॉप गार्लिक सम ग्रीन चिली वान कप टमेटो प्यूडी फ्रेड़ा फॉड्टी ग्राम बोनलेस चीकेन यहां पर मैं एक सॉस बना के रखी हूं जिसमें मैं टमेटो केचप रेड और ग्रीन चिली शॉस एंद थोड़ा सा स्वै श्वाय शॉस यूज गिया और यहां पर मैं ओलीवाई य इस चाहिए हाप टेस्पून ब्लैक पेपर पाउडर चाहिए और एक कप ठंडा पानी में एक टेबल स्पून कॉन्स्टाज को मैंने मिक्स करके रख दिया ओईल गरम हो चुका है अभी हम इसमें गार्लिक ताल देते हैं इसमें एक मिनिट के लिए स्टेयर कर लिएते हैं अभी इसमें हम चिकन पिसस को मिक्स कर लेते हैं अभी हम इसमें जो बहते हैं अभी हम इसमें जो एजितबल से उसे डाल देते हैं को आख और अचा है इसे भी हलका साइ कर लेते हैं अभी हम इसमें थोड़ा सा सॉल एड़ कर देते हैं और जो ब्लैक पेपर पावड़क तब भी एड़ कर देते हैं अभी जो ब्लैक पीले हैं उसे एड़ कर देते हैं अभी इसमें हम टामेटो फ्यूडी को डाल देते हैं अभी जो आपके उड़ी टिकन के चाथ अच्छे से मीच हो गया अभी हम जो सॉस बनाये थे उसे मिला लेते हैं अभी हम हमारा जो पास्ता है उसे मिक्स कर देते हैं अभी पास्ता में हम थोरा सब कॉंस्राक्स को हिला देते हैं इसमें फ्लेवर की पास्ता है पास्ता है इसमें फ्लेवर के लिए जट वान पिंच फूबर हम एड कर देते हैं और उपर से हमें जो ग्रेटर चीज वेडी करके रखेते हैं उसे भी डाल देते हैं और पिंच पास्ता के लिए जस्ट पिंच पिलेते हैं और यह हमारा चीकन विद वेजटेबल पास्ता साफ करने के लिए रेडी हो गया यह हमारा यामी फांटेस्टी चीकन विद वेजटेबल पास्ता रेडी हो गया